सभी साथियों को प्यार भरा नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे हैं, मस्त हैं, स्वस्थ हैं, अपने पढ़ाई को निरंतर आप लोग जारी रख पा रहे हैं। आइएगा फिर से सुपरफास्ट क्लास में आपका स्वागत है और स्वागत करने के लिए तैयार हमेशा की तरह आपका होस्ट, आपका दोस्त vijendra singh newari। राजस्थान के अंदर पशुधन को लेकर के अपनी चर्चाएं चल रही थी। याद रखिएगा पशुधन में देखिएगा मेवाती हरियाणवी, अब हमने गाय की नस्लें पढ़ ली थी पीछे वाली क्लास में। मेवाती, हरियाणवी, कांकरेज, सांचोरी, राठी, मालवी, गिर, नागौरी और थारपारकर। एक लाइन आपको याद करनी है, मेवरी का सारा माल गिरना ही था, गिरना ही था, गिरना ही था। मेवाती, हरियाणवी, कांकरेज, सांचोरी, मेवरी का सारा माल सांचोरी, राठी, सारा माल मालवी, गिरना ही था, गिर, नागौरी, गिरना ही था, थार पारकर, थार पारकर, थार पारकर। गाय की नस्लों के बाद में आइएगा, इसके बाद में अपन आगे चलते हैं और बात करते हैं गाय के बाद में भैंस की कौन कौन सी नस्लें और वहां से किस टाइप के अपने प्रश्न हैं अब वो बनने वाले हैं। तो आइएगा प्रारंभ करते हैं। अपन यहाँ गाय की नस्लों में थार पारकर तक पढ़ चुके थे, लेकिन कुछ एक विदेशी नस्ल है। याद रखिएगा जर्सी किसके लिए जानी जाती है, तो आप कहेंगे दूध के लिए प्रसिद्ध है, अमेरिका की गाय। हॉलिस्टन की बात करते हैं, हॉलैंड और नीदरलैंड की गाय। आगे फिर बात आती है स्विस ब्राउन, स्विट्जरलैंड चमड़े के, चमड़े के लिए प्रसिद्ध है। रेड डेन की बात आती है तो डेनमार्क की, राजस्थान में नगण्य। आयरशायर सबसे सुंदर नस्ल है और Saanen the milk queen of the world जिसे कहा जाता है। इसके बाद में फिर बात आई गाय का मांस क्या कहलाता है, बीफ कहलाता है। गोसेवा संघ कहां पे, अजमेर के अंदर। गो अभ्यारण्य कहां पे प्रस्तावित, अजमेर में। राजस्थान गौशाला पिंजरपोल संघ जयपुर के अंदर। सबसे बड़ी गौशाला ये आपका आनंद वन पथमेड़ा जालोर में। गो अभ्यारण्य ये बीकानेर के अंदर भी प्रस्तावित था, लेकिन अजमेर और बीकानेर दोनों ही ऑप्शन दिए हुए आ जाएं तो आपको अजमेर की ओर जाना है। आगे फिर बात आती है बुल मदर फॉर्म चांदन गांव जैसलमेर में। गोपालन विभाग आपका कब स्थापित किया जाता है, तेरह मार्च दो हजार चौदह को किया जाता है, तेरह मार्च दो हजार चौदह। तो याद रखिएगा ये छोटे छोटे से फैक्ट और आ जाएंगे। अब बात आती है राजस्थान में पशुधन में अपन भैंस की बात करेंगे। भैंस के अंदर आपको एक ही लाइन याद करनी है। एक लाइन क्या याद करनी है कि मुर्रा ने कहा, किसने कहा भाई साहब, मुर्रा ने कहा। ध्यान देना मैं क्या कर रहा हूं, मुर्रा ने कहा। गायों की नस्ल कैसे याद करनी है, मेवरी का सारा माल गिरना ही था, गिरना ही था, गिरना ही था। मेवाती, हरियाणवी, सांचोरी, राठी, मेवरी का कासे कांकरो सारा सांचोरी राठी। माल बोले तो मालवी, गिर बोले तो गिर, ना बोले तो नागौरी, था बोले तो थार पार कर, थार पार कर। ऐसे ही भैंस की नस्ल याद करो। मुर्रा ने कहा, मुर्रा ने कहा मैं ना जरा, मैं ना जरा खूबसूरत हूं और भूरा पाड़ा से शादी करने दो। सर क्या बात कर, भैंस पढ़ रहे हैं तो ऐसे याद करने पड़ेंगे। मुर्रा ने कहा, किसने कहा, मुर्रा ने कहा मैं ना जरा खूबसूरत हूं। मुर्रा ने कहा मैं ना जरा खूबसूरत हूं और मुझे क्या कर लेने दो, मुझे पंढरपुरी से शादी कर लेने दो। ध्यान दीजिएगा मेरे बात। मुर्रा ने कहा बोलने का मतलब मुर्रा किसकी नस्ल भैंस की? सीधी सीधी नस्ल आएंगी पेपर के अंदर। मेहसाणा किसकी नस्ल है भैंस की? नागपुरी किसकी है भैंस की? जाफराबादी किसकी है भैंस की? जमुनापरी अपन आगे भी पढ़ेंगे, यहां भी आ रही। रा से राबी या रथ किसकी भैंस की? राठी किसकी है गाय की? राजस्थान की कामधेनु कहते हैं। बदावरी किसकी भैंस की? बरबरी भी आएगी बकरी की, ये मिलते जुलते नस्लें। सूरत से सूरती किसकी भैंस की? और पंढरपुरी किसकी भैंस की? याद रखिएगा अन्य में गोदावरी, टोडा, साथक नार और तराई। गोदावरी, टोडा, साथक नार, तराई, ये भी नस्लें आती हैं। और जमुनापरी आगे बात करेंगे अपन, बकरी की नस्ल भी आती है। भैंस की नस्ल में एक ही बात याद करनी, क्या याद करनी भैंस की नस्ल में? मुर्रा ने कहा, मुर्रा ने कहा मैं ना जरा खूबसूरत हूं। मुर्रा क्या कह रही है? मुर्रा कह रही है मैं ना जरा खूबसूरत हूं और मुझे तो पंढरपुरी से शादी कर लेने दो। चले आगे चलते हैं। अब मुर्रा की बात आती है, याद रखिएगा, जिसे खुंडी कहते हैं। खुंडी का मतलब आगे वाले जो सींग होते हैं मुड़े हुए रहते हैं। मूल उत्पत्ति स्थल कहां पे इसका? तो आप कहेंगे मोंटगोमरी पाकिस्तान में। मेला कहां पे लगता है? बहरोड में। सींग बड़े छोटे होते हैं, मुड़े हुए होते हैं। राजस्थान में सर्वाधिक पाई जाने वाली नस्ल कौन सी? मुर्रा। और श्रेष्ठ नस्ल है। क्षेत्र की बात करते हैं तो अलवर है, भरतपुर है, दौसा, सवाई माधोपुर, गंगानगर और नागौर। कौन सी नस्ल? मुर्रा नस्ल। इतनी बात आपको याद रख लेनी है। चलें आगे चलते हैं। हाँ जी, इसके बाद में फिर क्या बात आएगी देखिएगा, आगे जैसे बढ़ेंगे तो और सारी चीजें निकल के आएंगे अपने सामने। अब सुनिएगा, इसके बाद में बात आएगी मेहसाणा। मेहसाणा में याद रखिएगा मूलतः कहां की? गुजरात की। राजस्थान के दक्षिण पश्चिम क्षेत्र में पाई जाती है। शांत और सरल स्वभाव की भैंस होती है मेहसाणा। नागपुरी की बात करते हैं, मूलतः महाराष्ट्र की है, बड़े बड़े सिंग, लंबे लंबे सिंग, द्विपरियोजन नस्ल, यानी बोझा ढोने के काम भी आती है, साथ में दूध के काम में भी आती है। Jafarabadi very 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 important है। मस्तिष्क में चंद्र बना होता है, हेवी नस्ल है। सबसे ज्यादा भारी नस्ल कौन सी है? तो आप कहेंगे जाफराबादी, मूलतः गुजरात के काठियावाड़ की है, ताकतवर होती है। और 2004 के अंदर इसको सर्वश्रेष्ठ बलशाली मादा जानवर का पुरस्कार भी मिला था। राजस्थान के दक्षिण पश्चिम में, दक्षिण के अंदर होती है। भदावरी मूलतः यूपी की है। दूध में वसा की मात्रा सबसे ज्यादा कौन सी नस्ल के भैंस में होती है? तो आप कहेंगे भदावरी। सूरती कद में छोटी होती है दक्षिण राजस्थान में। भैंस का अनुसंधान केंद्र, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भैंस का अनुसंधान एवं प्रजनन केंद्र कहां पे? तो याद रखिएगा वल्लभनगर में। और यहीं पे आपका एक और अनुसंधान केंद्र आता है, कौन सा है? तो आप कमेंट करके बताइएगा। भैंस की क्लोन बनाई गई है, गरिमा भैंस की, महिमा कटड़ी की। भैंस में रोग कौन सा होता है? ठप्पा। और अभी अभी कौन सा रोग चल रहा है? लंपी रोग चल रहा है। और ये लंपी रोग किसमें चल रहा है? तो आप कहेंगे सर ये लोग रोग गायों में चल रहा है। लंपी वाला रोग किसमें चल रहा है? तो आप कहेंगे गायों में। आगे बात आती है राजस्थान में बकरी वंश की। याद रखिएगा बकरी, बकरी को कहते हैं गरीब की गाय, बकरी को गरीब की गाय कहते हैं। रेगिस्तान का चलता फिरता फ्रीज कहते हैं, क्योंकि भाई साहब दूध के बिखरने का, दूध के खराब होने का डर ही नहीं है। फूफा जी दोपहर को आए और बकरी से दूध निकाला और चाय बना ली, समस्या ही खत्म है। जा रहे छोरा दूध काट लिया, छोरा दूध काट लिया, चाय बना दी। चलता फिरता फ्रीज है रेगिस्तान का, गरीब की गाय कहते हैं। अब आपको सर इसकी नस्लें कौन कौन सी, तो आपने एक ही बात याद रखनी, यानी बकरी के लिए एक ही बात याद करनी, क्या याद करनी सर? शेखाजी ने माँ से कहा सिरो गाल। शेखाजी ने माँ से क्या कहा? सिरो गाल। शेखाजी माऊ बोलिया सिरो गाल, बोले क्यों? अजब गजब लोहा पर जखर जखर दूध निकालो। अजब गजब लोहा पर, क्या पर? अजब गजब लोहा पर जखर जखर दूध निकालो। जखर जखर दूध निकालना है, याद कर लेनी। अजब गजब लोहा पर, कौन सा पर? अजब गजब लोहा पर जखर जखर दूध निकालना है। शेखाजी ने मां से कहा, क्या कहा? मां सिरो गाल। बोले क्यों? बोले अजब गजब लोहा पर जखर जखर दूध निकालो, जखर जखर दूध निकालो। याद रखिएगा शेखावाटी किसके नस्ल है? बकरी की। आगे बेड में भी आएगी, तो जहां कॉमन आएंगे वहां नहीं पूछा जाएगा। मारवाड़ी किसकी है? तो आप कहेंगे सर बकरी की। सिरोही किसकी है? बकरी की। अलवरी किसकी है? बकरी की। जमुनापुरी किसकी है? बकरी की। बारबरी किसकी आएगी? तो आप कहेंगे बकरी की। लोही किसकी आती है? बकरी की। और जखराना किसकी आती है? बकरी की। अब अलग से याद करने वाली जखराना याद कर लो बकरी की नस्ल है, बारबरी याद कर लो बकरी की है, बाकी तो सारे शेखावाटी, मारवाड़ी, सिरोही, अलवरी, जमुनापुरी सारी याद ही याद कर लेना। शेखा जी ने मासे का सिरोगाल अजब गजब लोहा पर जखर जखर दूध निकालो। जखराना, और जखराना दूध भी भाई साहब जखर जखर ही देती है। मैंने क्या कहा? जखराना दूध भी जखर जखर ही देती है, याद कर लेना। आगे बात करते हैं कि क्या अलवरी, जमुनापुरी, बारबरी, लोही, जखराना, ये सारी की सारी जो नस्लें हैं ये किसकी? तो अपना उत्तर आ जाएगा बकरी की नस्लें। अब एक एक नस्ल को देखते हैं। शेखावाटी की बात करते हैं, सीकर चूरू झुंझुनू में नस्ल काजरी के वैज्ञानिकों द्वारा विकसित है, बिना सींग की बकरी। आपने बोला करा मोडी बकरी, वाह मोडी बकरी है, बिना सींग की बकरी है। यह आपका काजरी के वैज्ञानिकों द्वारा विकसित नस्ल है शेखावाटी। मारवाड़ी राजस्थान की सबसे प्राचीन मूल नस्ल यही है और सबसे ज्यादा पाई जाने वाली नस्ल, और इसकी रोग प्रतिरोधक जो क्षमता है यह सबसे ज्यादा पाई जाती है। कितनी बीमार हो जाए फिर भी यूं ही घूमती फिरेगी। आगे बात आ रही है जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर, पाली, बीकानेर संभाग में मारवाड़ी नस्ल की बकरियां पाई जाती हैं। फिर बात आती है आगे जखराना। जखराना में याद कर लेना, जखराना गांव कौन से जिले में? अलवर में। इसका मतलब सीधा सीधा अलवर की बहरोड तहसील का जखराना गांव। और जखराना नाम ही बकरी का है, दूध भी कैसे देगी? जखर जखर ही दूध देगी। तो याद कर लेना जखराना नस्ल सबसे ज्यादा दूध देने वाली नस्ल है।
एक लगभग अपन बात करते हैं तो ये सात से लेके आठ लीटर तक दूध है ये सुबह शाम में दे देती है। कई गायें नहीं देती चार लीटर से ज्यादा, और ये बकरी सात से आठ लीटर, लीटर तक दूध देती है। तो बकरियों के अंदर ऐसी बकरी जो सबसे ज्यादा दूध देती है जखराना। सिरोही की बात करते हैं, मांस के लिए प्रसिद्ध है, इसका प्रजनन केंद्र रामसर में, और सिरोही कहां होगी? सिरोही वाले बेल्ट में होगी। आगे बात करते हैं बारबरी, और नो सबसे ज्यादा सुंदर नस्ल, सबसे ब्यूटीफुल यानी सबसे सुंदर जो बकरी है वो कौन सी है? बारबरी। बारबरी, बारबर तो नाई होता है सर, नाई होता है तो नाई क्या करता है, सुंदरी तो बनाता है अपने को, तो याद कर लेना बारबरी सबसे सुंदर नस्ल है। आगे फिर बात है अलवर, भरतपुर, करौली, सवाईमाधोपुर, दौसा, बकरी की सबसे सुंदर नस्ल, प्रजनन क्षमता सर्वाधिक है, जमुनापुरी या आपके दक्षिण पूर्वी राजस्थान के हाड़ौती क्षेत्र में पाई जाती। पर्वतश्री की बात करते हैं, हरियाणा की बीटल और सिरोही नस्ल का मिश्रण है, नागौर में इसकी अधिकता है। लोही बकरी मांस के लिए जानी जाती, गंगानगर, बीकानेर, उदयपुर में। चेवनी बकरी के मांस को कहते हैं। वरुण गांव नागौर का बकरी के लिए प्रसिद्ध है, और ब्लेखन यहां पे बकरी का पालन फॉर्म है। आगे बात आती है बकरी के बाद में, देखा जब आप, कोई बात नहीं, हाँ ये सुनिएगा। अब बकरी की नस्ल के बाद में जैसे आगे बढ़ेंगे तो कौन सी नस्ल आएंगी देखते हैं अपन। बकरी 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 के बाद में अब आता है अल्पाइन और टोगनबर्ग, ये बकरी की नस्ल विदेशी है। स्विट्जरलैंड के सहयोग से उन्नीस सौ इक्यासी बयासी में रामसर अजमेर में बकरी चारा एवं प्रजनन केंद्र खोला गया है। ये याद कर लेना, महत्वपूर्ण तथ्य है। बकरी चारा और प्रजनन केंद्र ये कहां पे खोला गया? रामसर में। केंद्रीय बकरी प्रजनन और अनुसंधान केंद्र ये कहां पे? बीकानगर टोंक में। बकरी प्रजनन नीति कब जारी की गई? दो हजार नौ में। पश्मीना ऊन, बकरी के बालों से निर्मित ऊन को पश्मीना ऊन कहते हैं। अब बकरी के बाद में अपन बात करेंगे भेड़ की। भेड़ के अंदर आपको एक लाइन याद करनी, खेरी मामा नाम सोचो बापू जैसा, बस होगी भेड़ की नस्लें। खेरी मामा नाम तो सोचो कैसा, बापू जैसा। खेरी मामा नाम तो सोचो कैसा, बापू जैसा। गाय की नस्लें कौन सी है? एक प्रश्न आएगा नस्ल से पक्का। मैं का सारा माल गिरना ही था, गिरना ही था और गिरना ही था। ये किसकी है? ये है गाय की। भैंस की सर, भैंस में याद करो मुर्रा ने कहा मैं ना जरा खूबसूरत हूं और मुझे पंढरपुरी से शादी करने दो।
मैं ना जरा खूबसूरत हूं और मुझे पंढरपुरी से शादी कर लेने दो। किसने कहा? भैंस ने। बकरे में आपने कहा अजब गजब लोहा पर जखर जखर दूध निकालो, अजब अजब गजब लोहा पर। अलवरी है, जमुनापुरी है, बारबरी है, जखराना है, किसकी नस्लें हैं? ये नस्लें हैं बकरी की। अब आधी भेड़ की नस्ल कौन सी, याद कर लो। खेरी मामा नाम सोचो लेकिन कैसा बापू जैसा। भेड़ में याद करना है खेरी मामा नाम सोचो कैसा बापू जैसा। खेरी से खेरी आ गया, मां से मारवाड़ी आ गया, मां से मालपुरी आ गया, ना से नाली, मैं से मगरा, मगरा, सोनाड़ी आ गया, चोकला आ गया, बापू से बागड़ी, पू से पुगड़ और जैसे जैसलमेरी। हो गई सारी चीजें याद, याद कर लेना। खेरी, मारवाड़ी, मालपुरी, नाली, मगरा, सोनाड़ी, चोकला, बागड़ी, पुगल और जैसलमेरी। खेरी मामा नाम सोचो बापू जैसा, बापू जैसा पू से पुगड़ आ जाएगा। खेरी बोले तो जोधपुर, बाड़मेर, पाली आदि में घुमक्कड़ नस्ल है, ऊन इसकी सफेद होती है। मारवाड़ी वही बात सबसे प्राचीन है और सबसे मूल नस्ल कौन सी मानी जाती है? मारवाड़ी मानी जाती है। प्रजनन केंद्र कहां पे इसका? जोधपुर के अंदर आता है। राजस्थान में सबसे ज्यादा भेड़ें कौन सी? मारवाड़ी। रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात आती है अधिक है। क्षेत्र की बात करें तो संपूर्ण मारवाड़ के अंदर ये पाई जाती है। आगे बात आती है मालपुरी की। मालपुरी में याद कर लेना देसी नस्ल, हल्का भूरा रंग है इसका, छोटे छोटे कान है, मोटी मोटी ऊन है, गलीचे बनाने में काम में ली जाती। एरिया की बात करें तो जयपुर, टोंक, सवाईमाधोपुर, करौली, दौसा, भीलवाड़ा, बूंदी। प्रजनन केंद्र कहां पे इसका? जयपुर के अंदर है। आगे बात आती है मगरा। मगरा में याद कर लेना इसे बीकानेरी चोकला कहते हैं। इसका मतलब चोकला दूसरी को कहते हैं क्या? बिल्कुल कहते हैं। ये बीकानेरी चोकला या फिर चक्री कहलाती है। बीकानेरी चोकला या चक्री। क्षेत्र कौन सा? बीकानेर, नागौर और चुरू। उनकी बात करें तो चमकदार ऊन होती, कालीन बनाने के काम में आती, मांस के लिए जानी जाती है केंद्र आपका बीकानेर। ये डिटेल की बात है, अब रिवीजन में याद नहीं हो तो चिंता नहीं करनी। नाली की बात करें गंगानगर हनुमानगढ़ में नाली लंबी होती तो रेशा भी लंबा होता है, याद कर लेना। नाली लंबी तो रेशा भी लंबा। सोनाड़ी या चनोत्तर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यानी कान जो है ये चरते टाइम जमीन के स्पर्श करते हैं, सबसे लंबे लंबे कान होते हैं इसके, याद कर लेना। इस भेड़ के कान लंबे होता है जो चरते टाइम किसको जमीन को स्पर्श करते हैं। और इस नस्ल की ऊन जो होती है छोटी होती है, ये भेड़ छोटी है लेकिन भारी होती है। क्षेत्र की बात करें तो दक्षिण राजस्थान, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, उदयपुर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़। केंद्र कहां पे इसका? चित्तौड़। मेन बात याद करनी है कि इसके कान जो है चरते समय जमीन को स्पर्श करते हैं। आगे आती है चोकला, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अभी मैंने क्या कहा आपको, बीकानेरी चोकला अलग है, बिल्कुल है, तभी तो मैंने कहा था बीकानेरी चोकला। ये एक चोकला है, चोकला नस्ल, इसे छापर भी कहते हैं, इसे शेखावाटी भी कहते हैं, इसे भारत की मेरिनो भी कहा जाता है। पर्सन आ जाए भारत की मेरिनो कहा जाता है, चार ऑप्शन आए आपके सामने, तो उन चारों में से सही ऑप्शन शेखावाटी भी कह देंगे आप, हो सकता है वहां पे आ जाए छापर तो भी आप कह देंगे, और वहां पे चोकला आ जाए तो भी कह देंगे, लेकिन बीकानेरी चोकला मत कह देना, बीकानेरी चोकला अलग है। और ये शेखावाटी वाली भेड़ है जिसे भारत की मेरिनो कहते हैं। मेरिनो मूल नस्ल कहां की है? ऑस्ट्रेलिया की।
और ये भेड़ की सर्वश्रेष्ठ नस्ल है। इसका केंद्र कहां पे? कोडमदेसर बीकानेर में। क्षेत्र आपका शेखावाटी। चेहरे पर गहरे काले भूरे धब्बे होते हैं। बागड़ी अलवर के अंदर होती है। लगभग पिचहत्तर परसेंट मुंह इसका काला ही होता है। पुगल, पुगल वैसे नाम याद रहेगा बीकानेर के अंदर। जैसलमेरी याद कर लेना, यानी सबसे ज्यादा ऊन देती है। सबसे बड़ा जिला है कौन सा? जैसलमेर है। सबसे ज्यादा ऊन भी कौन सी देती है? जैसलमेरी। लगभग एवरेज साढ़े चार किलो ऊन एक भेड़ दे देती है। नाली रेसा लंबा है, सबसे ज्यादा ऊन कौन सी दे रही है? जैसलमेरी। क्षेत्र की बात करते हैं तो जैसलमेरी आ जाएगा। आगे फिर बात करेंगे अपन इसके अंदर तो आएगा भेड़ की विदेशी नस्लें कौन सी है? डोकरी रूसी रे, याद कर लो। विदेशी भेड़ की डोकरी रूस गई, विदेशी भेड़ की डोकरी रूस गई, रूसी रे डोकरी रूसी रे डोकरी डोकरी याद कर लो। डोसर्ट नाम याद नहीं होंगे वैसे नहीं। डोसर्ट है, कारीडेल है, रूसी है, मेरिनो और रैम्बुल। रैम्बुल रैम्बुल किसकी नस्ल है? भेड़ की। कैसी? विदेशी। कैसी? विदेशी। होलिस्टन ये तो गाय की है, स्विस ब्राउन गाय की है, टोगनबर्ग बकरी की है। याद कर लेना, डोसर्ट है, कॉरिडोल है, रूसी मेरिनो और रैम्बुल। डोकरी, डोसर्ट, कॉरिडोल, रूसी मेरिनो और रैम्बुल, ये किसकी नस्लें हैं? तो आप कहेंगे आपका भेड़ की है। अविका योजनाओं का संबंध किससे? भेड़ से। आगे फिर बात आती है अपनी ऊन मंडी कहां पे है? तो आप कहेंगे बीकानेर में। ऊन विकास बोर्ड कहां पे? जोधपुर में। सर्वाधिक ऊन उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? जोधपुर है। न्यूनतम ऊन उत्पादन करने वाला जिला झालावाड़ है। ऊन का प्रशिक्षण संस्थान कहां पे? जयपुर के अंदर है। ऊन विशेष ऊन विश्लेषण पर प्रयोगशाला कहां पे? बीकानेर में। विदेशी ऊन का आयात निर्यात कहां पे? कोटा में। और राजस्थान ऊन मिल कहां पे? बीकानेर में। तीन चीजें तो पक्का याद कर लेना। ऊन मंडी कहां पे? तो अपन कहेंगे बीकानेर के अंदर। ऊन विकास बोर्ड कहां पे? तो आप कहेंगे जोधपुर में। और उनका प्रशिक्षण संस्थान कहां पे? जयपुर में। ऊन मंडी कहां पे? बीकानेर में, एशिया की सबसे बड़ी ऊन मंडी है। ऊन विकास बोर्ड कहां पे? तो आप कहेंगे जोधपुर के अंदर ऊन विकास बोर्ड आ जाता है। चलें आगे अपन चलते हैं। अब इसके बाद में क्या बात आती है? केंद्रीय भेड़ का ऊन प्रजनन संस्थान अविका नगर मालपुरा टोंक में। भेड़ के दो प्रजनन केंद्र फतेहपुर सीकर में, बांकलिया नागौर में। अभिसारिस भेड़ का वैज्ञानिक नाम है, ए भी मादा भेड़ को कहते हैं, बुक नर भेड़ को कहा जाता है। आगे फिर बात आती है, अब घोड़ों की बात आएगी। घोड़ों में तो क्या ही तो फॉर्मूला याद करना, गिनती की चार नस्लें याद कर लेना। मालानी नस्ल के घोड़े कहां पे? बाड़मेर में। मालानी छत्री कहां का? बाड़मेर का। तो मालानी नस्ल के घोड़े बाड़मेर में। घोड़े की सर्वश्रेष्ठ नस्ल है और एक काठियावाड़ी और सिंधी का मिश्रण है। काठियावाड़ी से गुण आए इसमें सुंदरता का, सुडौल शरीर का, और सिंधी जो तेज दौड़ने के लिए जाना जाता है, और ये दोनों का मिक्स है तो दोनों ही गुण इसमें पाए जाते हैं। कौन से में? मालानी में। बात आती है पोलो खेलने में, सर्कस में मालानी घोड़े को काम में लिया जाता है। काठियावाड़ी अरबी नस्ल से मिलता जुलता घोड़ा, ये काठियावाड़ी आप देख पा रहे हैं। जालोर और सिरोही में ये घुड़सवारी के लिए प्रसिद्ध होता है, बलिष्ठ और समझदार घोड़ा होता है, युद्ध में काम में लिया जाने वाला घोड़ा है। कौन सा? तो आप कहेंगे काठियावाड़ी। काठियावाड़ी काठियावाड़ के आसपास मिलेगा। बात करेंगे तो मालानी, मालानी के आसपास मिलेगा बाड़मेर में। मालानी किसकी नस्ल है? घोड़े की। काठियावाड़ी किसकी है? घोड़े की। आगे फिर बात आती है अपनी क्या, मारवाड़ी, मारवाड़ी राजस्थान में सर्वाधिक घोड़े इसी नस्ल के हैं और ये घोड़े स्वामी भक्त होते हैं। घोड़ों का तीर्थ स्थल याद कर लेना, आलम जी का धोरा बाड़मेर। घोड़ों का तीर्थ स्थल आलम जी का धोरा बाड़मेर। राजस्थान में अश्व प्रजनन केंद्र कितने? दस है। दस के नाम याद करने की आपको कहीं कोई आवश्यकता नहीं है। ग्यारहवां कहां पे? ढूंढ लो, झुंझुनू में प्रस्तावित है। आगे बात आती है प्रताप क्या है? प्रताप किसके घोड़े का नाम था? चलो बात चली पड़ी तो प्रताप के घोड़े का नाम था चेतक, त्राटक, अटक। अमर सिंह राठौड़ के घोड़े का नाम बादल। पृथ्वीराज चौहान के घोड़े का नाम नाट्य रंभा। बात आती है अकबर के घोड़े का नाम रहबर, ये अपने पशुधन में नहीं वैसे बता रहा हूं। लक्ष्मीबाई के घोड़े का नाम पवल बादल सारंग। शिवाजी के घोड़े का नाम मोती विश्वास गजरा रणबीर और कृष्णा। और रणजीत सिंह के घोड़ा सिरी घोड़ा था। आगे फिर बात आती है अपने देवनारायण जी लीलागर घोड़ा, रामदेव जी नीला घोड़ा, मेहाजी मांगलिया किरण काबड़ा, बाबूजी की केसर कालमी घोड़ी, तेजाजी की लीलन घोड़ी, गोगा जी के नीली घोड़ी, मामा जी के घोड़े जालोर में है हरजी गांव के अंदर। गोगा जी इनके मिट्टी के घोड़े बनाए जाते हैं। बात आ रही इसके बाद में कि घोड़े तो हो गए सर, घोड़ों के बाद में ऊंट की बात कर लेते हैं। ऊंट की नस्लें याद कर लेना, जैसलमेरी किसकी नस्ल है? तो आपका उत्तर आएगा ऊंट की। कहां पाई जाती है? पश्चिमी राजस्थान में पाई जाती है। जैसलमेरी ऊंट की नस्ल कहां पे? तो आपका उत्तर आएगा पश्चिमी राजस्थान में। बात आती है बीकानेरी, राजस्थान में सर्वाधिक ऊंटी किसके? ये आपके बीकानेरी नस्ल के। कहां पे पाई जाएगी? बीकानेर में। बोझा ढोने में उपयुक्त लिया जाता है। ऊंट को रेगिस्तान का जहाज कहते हैं, आप जानते हैं। नाचना ऊंट, ये नाचने के लिए जाना जाता है क्या? हाँ बिल्कुल सही बात है। बीएसएफ के जवान आपके इसी ऊंट को काम में लेते हैं, नाचने के लिए, दौड़ने के लिए। गोमठ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। कई बार क्या है कि अपन छोटी छोटी चीजों को छोड़ देते हैं। गोमठ ये किसकी नस्ल है? तो आप कहेंगे ऊंट की नस्ल है, और ये आपके पेपर में ऑप्शन में आएगी सुमेलित करने वालों में। गोमठ किसकी नस्ल? तो आपका उत्तर आएगा ये ऊंट की नस्ल है। आगे फिर बात करते हैं अपन, तो अपने पास आता है सिंधी नस्ल, ये भी किसकी है? तो आप कहेंगे ये भी ऊंट की है। कच्छी भी ऊंट की है, अलवरी भी ऊंट की है, गुरहा नस्ल ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी पेपर में आ सकती है। गुरहा नस्ल किसकी? ये ऊंट की नस्ल है, जबकि मुर्रा किसकी नस्ल है? ये भैंस की है। गुर्रा नस्ल किसकी है? ये कंफ्यूज इसलिए आ सकता है। गुर्रा नस्ल किसकी? ऊंट की। मुर्रा नस्ल किसकी? भैंस की। आगे केसपाल आता है, जोधपुरी आती है। फिर आगे बात करता है अपन तो आता है तीस जून 2014 को क्या की जाती है? घोषणा की जाती है किसके लिए? ऊंट को राज्य पशु का दर्जा देने के लिए। बात आती है 19 सितंबर 2014 को अधिसूचना जारी की गई और राज्य पशु का दर्जा पालतू पशुओं के अंदर ऊंट को दे दिया गया। बात करेंगे वैसे वन्य जीवों में कौन है, तो आप जानते हैं, अरे कौन है राजस्थान का राज्य पशु? सीधी सी बात चिंकारा है। ऊंट वध रोक अधिनियम कब बना? 2014 में बनता है। राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र ये कहां पे? बीकानेर के अंदर 5 जुलाई उन्नीस सौ चौरासी को स्थापित किया गया भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के द्वारा। केमलस डोमेडेरियस ऊंट का वैज्ञानिक नाम आता है। अब ऊंट के आभूषणों की बात करते हैं, नाक के अंदर पहनी जाती है गिरबान। बात करते हैं गिरबान या नकेल।
आगे एक आता है मोरका, पूरे मुंह पे लगाया जाता है, इसके मोरका या मोरा कहते हैं। और यहां जो आपका बांधा जाता है गोरबंद आभूषण है। मोरी आप जानते हैं पकड़ के खींचने के काम में आती है। आगे गोडिया गोडों के ऊपर बांधा जाता है, गोडिया हो गया। आगे बात आती है तंग, जो खींचा जाता है इधर से चेस्ट से होकर के, वो तंग और पट्टा आ गया। बात परचनी जो पूंछ के नीचे लगाई जाती है, इसे आप पिलानी या काठी कहते हैं, जिसके ऊपर बैठता है आपका सवार, ये पिलानी या काठी कहलाती है। इसके बाद में मेलखुरा, ऊंट के बालों की सफाई करने के लिए आता है मेलखुरा। लगभग घोड़े वाले लगभग सारे रखते हैं, क्योंकि हमारे तो पुराने टाइम से रखते आ रहे हैं, तो मेलखुरा तो होता ही होता है। आगे ऊंट के बालों की और चमड़ी की सफाई करने के लिए क्या होता है, मेलखुरा होता है। आगे बात आती है टोल्डा, टोल्डा टोल्डा टोल्डी, ये ऊंट के बच्चों को कहा जाता है। पाकट, पाकट को मतलब बुड्ढो ऊंट, अपना में भी कई सारा पाकट नहीं, बुढ़ा बुढ़ा है, बुढ़ो ऊंट है। बात करें कतरिया, ऊंट को कतरने वाले को कतरिया कहते हैं। कारवां झुंड ऊंटों का टोला, ऊंटों के देवता कौन है? पाबूजी। ऊंटों के देवता पाबूजी, ऊंटों की देवी अंता। ऊंट पालक जाति रेबारी राय का। मारवाड़ में सबसे पहले ऊंट लाने का श्रेय पाबूजी को। ऊंट की कुर्बानी कहां पे होती है? मुबारक महल टोंक के अंदर होती है। बात आ रही है ऊंट की खाल पर की गई कलाकारी उस्ता कला कहलाती है, कलाकार उस्ताद कहलाता है। वर्तमान में हनीफ उस्ताद है। पहले प्राचीन जो पद्मश्री से नवाजा गया हिसामुद्दीन उस्ता। उस्ता कला का स्वर्णिम काल अनूप सिंह का काल। मूलतः उस्ता कला है कहां की? तो आप कहेंगे सर बीकानेर की कला है। इलाही बख्श ने महाराजा गंगा सिंह का चित्र ऊंट की खाल पर बना दिया था। ऊंटों की सेना अंग्रेजों के सहयोग के लिए भेजी थी गंगा रिसाला। ऊंटों का मेला कहां लगता है? पुष्कर अजमेर में। ऊंट महोत्सव कहां आता है? बीकानेर में। केमल मिल्क डेयरी कहां पे? बीकानेर में। महिंद्रा का ऊंट कौन सा था? चित्तल। बात आती ऊंटने के दूध का दही नहीं जमता, क्यों नहीं जमता? क्योंकि कैल्शियम मुक्त अवस्था के अंदर होता है। चलें आगे चलते हैं। इसके बाद में फिर आगे बात आती है क्या? तो अपन कहेंगे सर और बात आती है, केमल मेन किसे कहा जाता है? अशोक टांक को कहा जाता है। केमल मेन अशोक टांक। कई प्रकार के मेन आते हैं राजस्थान में, जैसे घोड़े वाला बाबा किसे कहते हैं? कर्नल जेम्स टोड को कहते हैं। पानी वाला बाबा किसे कहते हैं? राजेंद्र टांक को कहते हैं। पेड़ वाला बाबा किसे? का, काकापुरी को कहते हैं। परसन आया मंकी मैन किसे कहते हैं? जानकीलाल भांड को कहते हैं। मंकी मैन किसे कहते हैं? जानकीलाल भांड को। वैसे कैमल मैन अशोक टांक को कहते हैं। कैमल सफारी समगांव जैसलमेर की प्रसिद्ध है। रोग कौन सा लगता है ऊंटों में? सर्रा और तीवरसा रोग लगता है। बाघड़ा ऊंट के बालों से बालों से बना वस्त्र, बाल काटने को जत कटराई कहते हैं। कूपा या कूपी ऊंट की खाल से बना बर्तन। ऊंट महोत्सव कहां पे? बीकानेर में। ऊंट मेला कहां पे लगता है? पुष्कर के अंदर लगता है। बात आती है कुक्कट या मुर्गियां, याद कर लेना, मुर्गियां आपकी कितनी है? एक सौ छियालीस पॉइंट तेईस लाख है। मुर्गी पालन में पहला जिला कौन सा? अजमेर। न्यूनतम मुर्गियों वाला जिला कौन सा? तो आपका उत्तर आएगा करौली। मुर्गी पालन में राजस्थान का स्थान सत्रहवां, अंडे उत्पादन में पंद्रहवां, देसी नस्ल की सर्वाधिक मुर्गियां बांसवाड़ा में, संकर नस्ल की मुर्गियां अजमेर में, मुर्गी पालन का प्रशिक्षण केंद्र अजमेर में, राजस्थान में अंडों की टोकरी अजमेर को, मुर्गी बीज का उत्पादन केंद्र भीमपुरा बांसवाड़ा, केंद्रीय मुर्गा फार्म अजमेर में, मुर्गे के मांस को कहते हैं चिकन, और कुक्कुट निदान प्रयोगशाला कहां पे? तो आपका उत्तर आएगा जयपुर के अंदर आ जाती है। चलें आगे चलते हैं। आगे बात आती है विदेशी नस्ल की मुर्गियां कौन सी है? व्हाइट लेग हॉर्न ये विदेशी नस्ल है। स्वदेशी नस्ल बरसा टेनी असील कड़कनाथ।
बरसा, टेनी, असील, कड़कनाथ क्या है? स्वदेशी नस्ल की मुर्गियां। बात आती है असील, राज्य में पाई जाने वाली सबसे भारी नस्ल है, मुर्गा लड़ाने के काम में आती है। रानीखेत मुर्गियों में पाई जाने वाला रोग है, बर्ड फ्लू मुर्गियों का रोग है ये भी। केयर सिस्टम, कुक्कुट विकास का नया तरीका, कड़कनाथ योजना है किससे संबंधित है? ये आपका मुर्गियों से। अन्य वनराजा, ग्राम प्रिया, ग्राम लक्ष्मी, कृष्णा जय नंदनम, प्रश्न आ जाता है ऐसा लिख के ये किसकी नस्ल है, तो आप कहेंगे मुर्गी की। अब वनराजा, ग्राम प्रिया, ग्राम लक्ष्मी मक्के की नस्ल मत कर, किस्म मत कर देना। आगे आ रहे अन्य विदेशी नस्ल है, केरी श्यामा, केरी निर्भीक, हितकारी और उपकारी। नेक्स्ट अपनी बात आती है गधे। भारत के अंदर सबसे ज्यादा गधे कहां पे? राजस्थान में। और गधों का मेला कहां पे लगता है? लुनियावास गांव के अंदर। लुनियावास गांव कहां पे सर? जयपुर के अंदर। बात आती है गधों का मेला सोरसेन बारह में, गधों का अभ्यारण्य कहां पे ढूंढ लो, बड़ी अच्छी बात है। बात आती है गधा, गधा शीतला माता की सवारी के रूप में गिना जाता है। कौन? गधा। हाँ जी, हाँ जी। अब बात आती है सुअर की। राजस्थान में सर्वाधिक सुअर वाला जिला कौन सा? जयपुर है। राजस्थान में न्यूनतम सुअर वाला जिला कौन सा? तो आप कहेंगे डूंगरपुर। सुअर का मांस क्या कहलाता है? पोर्क कहलाता है। राजकीय सूकर फॉर्म कहां पे? अलवर के अंदर है। रोग कौन सा लगता है? स्वाइन फीवर लगता है। टेमवर्थ नस्ल किसकी है? सुअर की है। बैकशायर, जर्सी रेड विदेशी नस्लें हैं सुअर की। पशु गणना में कितने पशुओं को शामिल किया गया था? बारह पशुओं को, यह भी आप याद कर लेना। मत्स्य पालन की बात आती है, मत्स्य पालन की बात आती है, पीसी कल्चर कहते हैं। नीली क्रांति का संबंध किससे? मत्स्य पालन से। और गुलाबी क्रांति का संबंध किससे? झींगा मछली से। याद रखिएगा मत्स्य पालन में राजस्थान का स्थान कौन सा? उन्नीसवां। देसी प्रजाति कतला, रोहू, मुगल और महासीर। विदेशी के अंदर common carp, silver carp, grass carp आती है। राजस्थान मत्स्य अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन के अनुसार मछली पकड़ने के निषेध ऋतु सोलह जून से लेकर के और इकतीस अगस्त तक की प्रजनन काल होता है इनका। अग्रणी मछली उत्पादक जिले उदयपुर, बूंदी, टोंक है। राजस्थान का पहला मत्स्य अभयारण्य बड़ी तालाब उदयपुर में बन रहा है। राष्ट्रीय मत्स्य बीज उत्पादन केंद्र कासिमपुरा। राज्य का सबसे बड़ा उत्पादक बांध कानोता जयपुर। मत्स्य सर्वेक्षण अनुसंधान केंद्र उदयपुर के अंदर है। मत्स्य प्रशिक्षण विद्यालय कहां पे आपका? उदयपुर के अंदर। चलें आगे चलते हैं। प्रदेश के अंदर एग्रो टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए स्पॉट फिशिंग बिसलपुर बांध पर शुरू की गई। देश का पहला रंगीन मछलियों का उत्कृष्टता केंद्र यह भी बिसलपुर बांध है। राजस्थान पशुपालन विभाग उन्नीस पशुधन विकास बोर्ड जामडोली में, पशु प्रबंधन शिक्षण संस्थान कहां पे, ये भी आपका जयपुर के अंदर आता है। आगे बात आती है राजस्थान के पशु मेले, याद कर लेना, राजस्थान पशुपालन विभाग दस मेले महत्वपूर्ण रूप से आयोजित करवाता है। सर्वाधिक मेले कहां पे होते हैं? नागौर में। कौन सा मेला कहां होता है, ऐसा प्रश्न आता है। मल्लीनाथ पशु मेला तिलवाड़ा में, लूनी नदी के किनारे लगता है, मल्लीनाथ जी की स्मृति में लगता है। चैत्र कृष्ण एकादशी से चैत्र शुक्ल एकादशी में राजस्थान का सबसे प्राचीन और बड़ा पशु, प्राचीन पशु मेला यही आता है। इसके बाद बात आती है वीर तेजाजी पशु मेला, परबतसर नागौर के अंदर लगता है, श्रावण पूर्णिमा से भाद्रपद अमावस्या तक। राजस्थान में आय की दृष्टि से बड़ा मेला था, लेकिन अभी एक बात और याद करवा देता हूं मैं, सीधा सीधा याद कर लेना। वर्तमान में अगर आ जाए बाई चांस जसवंत सागर पशु मेला, ये क्या आएगा? ये राजस्थान का बड़ा पशु मेला आय की दृष्टि से। रामदेव पशु मेला मानासर के अंदर है, रामदेव मानासर में। बलदेव पशु मेला कहां पे? मेड़ता नागौर के अंदर लगता है। इसके बाद में बात आती है कार्तिक पूर्णिमा को, पुष्कर के अंदर मेला लगता है, सर्वाधिक ऊंट और घोड़े इसी में बिकते हैं। रंगीन मेला है राजस्थान का सबसे बड़ा। गोगामेड़ी मेला ये आपका लगता है, ये सबसे लंबी अवधि तक लगने वाला मेला। महाशिवरात्रि मेला कहाँ लगता है? करौली के अंदर लगता है। और अंतिम स्टेप में अपन बात करें जसवंत पशु मेला, ये आपका भरतपुर में लगता है। वर्तमान के अंदर इनकम की दृष्टि से बड़ा मेला यही आता है। चंद्रभागा पशु मेला झालावाड़ में और गोमती सागर पशु मेला ये भी आपका झालावाड़ के अंदर झालरा पाटन में ही लगता है। आगे अन्य पशु मेले और भी आते हैं, जैसे कि आमेट पशु मेला आमेट में लगता है, सेवड़िया पशु मेला रानीवाड़ा में, रघुनाथपुरी पशु मेला सांचौर में, बसंती पशु मेला भरतपुर में, बजरंग पशु मेला लगता है, निम्बाज पशु मेला लगता है पाली के अंदर, बाली पशु मेला पाली में, बहरोड बहरोड अलवर में, चंद्रसेन मालपुरा में और सीताबाड़ी कहाँ पे आपके बारह के अंदर। ठीक है, तो आज के लिए इतना काफी, बाकी मिलते हैं जल्दी। जय हिंद, जय भारत।